हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी और आगे कैसी वीडियोस देखना चाहते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। चलिए चलते हैं फटाफट अपनी वीडियो की तरफ।
दोस्तों, शायद ही कोई होगा जिसे ये दोनों इंग्रेडिएंट ना पसंद हों। बच्चों से लेके बड़ों तक, बूढ़ों तक सभी को पसंद होता है। लेकिन अगर इसे कई तरीक़ों से खाया जाता है और अगर सही तरीक़ों से खाया जाए तो आप जो है अपना वज़न घटा सकते हैं, साथ ही साथ बहुत सारी बीमारियों से भी बच सकते हैं। बहुत सारा प्रोटीन होता है मूंगफली में, ढेर सारा फाइबर होता है मखाने में, तो मखाना आँखों के लिए बहुत ही अच्छा है। तो जो ये दोनों चीज़ें हैं, इनके जो पोषक तत्व हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लगभग एक जैसे ही होते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं ये दोनों। और ये दोनों ही आपको अनहेल्दी खाना खाने और ओवर ईटिंग से बचाते हैं। यानी कि जब आपको बहुत भूख लगे, बार-बार खाने का मन करे, तो आप इन चीज़ों की, ये एक मंचिंग स्नैक टाइप है, थोड़ा सा खा लीजिए, थोड़ा सा ले लीजिए मूंगफली रोस्टेड, एक एक करके खा लीजिए, मखाना ले लीजिए ड्राई रोस्टेड, एक एक करके खा लीजिए, आपकी थोड़ी देर के लिए भूख शांत हो जाती है। इसको खा के आप एक गिलास भर पेट पानी पी सकते हैं, तो आपको फिर खाना जो है खाने की ज़रूरत नहीं महसूस होती है। तो इस तरह से आप जो है वेट भी नहीं गेन करते हैं और हेल्दी भी बने रहते हैं। इन्हें हम डाइट में बहुत तरीके से दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हैं। सो आज वेट लॉस की बात कर रहे हैं, तो अगर आप अपने वेट लॉस के प्लान को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप ओवर ईटिंग ना करें। जो भी खाएँ बहुत ही कंट्रोल्ड मात्रा में खाएँ, जितनी आपको कैलोरी की ज़रूरत है उतना ही खाएँ, ज़्यादा ना खाएँ। बार बार भूख लगे तो इन जैसे ये सभी चीज़ें होती हैं हल्की फुल्की, इनका इस्तेमाल करें। लेकिन ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि मूंगफली खाएं या मखाना खाएं, कौन सा जो स्नैक है वो हमारे लिए अच्छा है। Protein, fibre, healthy fat rich snacks न केवल पेट को भरा हुआ महसूस कराते हैं, बल्कि इनके सेवन से जो है हम अनहेल्दी चीज़ें खाने से बच सकते हैं। मूंगफली और मखाना दोनों ही ऐसे फूड्स हैं जो इस ज़रूरत में फिट होते हैं, हमारे वज़न घटाने वाली में दोनों ही पौष्टिक हैं और इन्हें खाने से ज़्यादा भूख नहीं लगती है। ये शरीर को एनर्जी भी देते हैं। लेकिन इनमें से क्या सही है? लगभग मखाना और ये सारी चीज़ें सभी के घर में अवेलेबल होती हैं, लेकिन इन दोनों में से क्या खाएं, क्या सही है, ये चूज़ करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मूंगफली की। मूंगफली के दाने बड़ी आसानी से अवेलेबल रहते हैं यानी मार्केट में, और काफ़ी सस्ते भी होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा ये महंगा फूड भी नहीं है। तो सभी प्रकार के जो नट्स रहते हैं स्नैकिंग के लिए काफ़ी अच्छे माने जाते हैं, चाहे आपका बादाम हो, अखरोट वगैरह हो गए, पिस्ता हो गए, ये सारी चीज़ें जो है स्नैक्स के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। साथ ही साथ इन्हें खाने से पेट भी भर जाता होता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों का जो फेवरेट होता है वो मूंगफली ही होता है पसंदीदा, क्योंकि ये काफ़ी सस्ती होती है मखाने की कंपैरिजन में।
और जो हाई क्वालिटी वाले फ़ैट होते हैं प्रोटीन से ये भरा हुआ होता है। डाइजेस्ट होने में ज़्यादा टाइम लगता है, जिसे कि ये होता है कि आप इसे थोड़ा भी खाते हैं तो आपका पेट भर जाता है और आपको एनर्जी ज़्यादा मिलती है। इसे डाइजेस्ट होने में ज़्यादा टाइम लगता है और आपके ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल रखता है। तो मूंगफली को स्नैक के तौर पर लेने से बिना वज़न बढ़ाए भूख को शांत किया जा सकता है। जब भी वज़न घटाते हैं, जो लोग भी घटाते हैं या मेरे से पर्सनल जो लोग भी मिलते हैं, वो यही बोलते हैं कि यार भूख नहीं कंट्रोल होती है, मैं बहुत फूडी हूँ, मुझे खाना बहुत पसंद है, मुझे कुछ ना कुछ खाने का मन करता रहता है, मुझे हर तरह का खाना। तो वो चीज़ जो है ना, उनकी जो वो वो होती है ना एक बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है कि नहीं, नहीं बहुत फिर से कुछ खाने का मन कर रहा है, फिर से कुछ खाने का मन कर रहा है। तो उस चीज़ को शांत करने के लिए आप इन चीज़ों का यानी मूंगफली का यहाँ पर सहारा लीजिए। और चलिए बात कर लेते हैं फटाफट बिना देर किए मखाने की। मखाना यानी कि Fox nut. मखाने में जो है पोटेशियम होता है, आयरन होता है, कैल्शियम होता है, प्रोटीन होता है, मैग्नीशियम होता है। ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। ये सारी वजन घटाने में और हमारी मांसपेशियों को मजबूती भी प्रदान करती हैं। स्नैक्स में मखाना बहुत लोगों को पसंद है, घी में फ्राई करके लोग खाते हैं, लेकिन हमें घी में फ्राई करके नहीं खाना है क्योंकि उससे इसकी जो है कैलोरी बढ़ जाती है। आपको सूखा मखाना ही खाना है, उससे इसमें कैलोरी बहुत कम होती है। 50 ग्राम सूखे हुए अगर मखाने आप लेते हैं, भुने हुए, सूखे भुने बिना तेल या घी में, बस ऐसे ड्राई इनको ऐसे रोस्ट कर लीजिए, उसमें 180 कैलोरी होती है और कोई भी फैट नहीं होता है इसमें। इसके अलावा इनमें बहुत सारे एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी एजिंग गुण होते हैं, यानी कि जैसे उम्र, ज़्यादा उम्र के लोग हैं तो मखाना खाने से जो उनकी स्किन है, चमक है, वो अच्छी बनी रहती है, ज़्यादा उम्र दराज नहीं दिखते हैं। ये भी आपकी क्रेविंग को शांत करते हैं, जो भूख की क्रेविंग होती है, जैसे मैंने बताया बार बार खाने का मन करता है, और ये हमारे हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको नींद नहीं आती है दोस्तों, यानी कि देर से नींद आती है, बेड पे जाते हैं कच्ची नींद आती है और खूब अच्छी गहरी नींद नहीं आती है, अनिद्रा की और डायबिटीज़ वगैरह की ऐसे प्रॉब्लम है, तो उन लोगों के लिए सूखा मखाना बहुत ही अच्छा है। इसे आप दूध में बॉयल करके रात को सोने के टाइम पे ले सकते हैं। तो इन दोनों का अंतर आई होप अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दोनों ही डिफरेंट हैं। मूंगफली में कैलोरी ज़्यादा होती है, इसमें बहुत कम होती है। मखाना आपके लिए बेहतर ऑप्शन है, क्योंकि कई बार हो सकता है आपने खाना तो आप खाएंगे ही, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर करेंगे, हो सकता है आपने उसमें इतने सारे प्रोटीन्स ले लिए हों, फिर आप मूंगफली भी खाएंगे तो आपको प्रोटीन जो है ज़्यादा हो जाएगी, यानी कैलोरी फिर ज़्यादा हो जाएगी। तो इसमें जो है फ़ैट वगैरह नहीं होता है, कैलोरी बहुत कम है। कैलोरी के मामले में दोनों में बहुत अंतर है, तो मखाने में कैलोरी बहुत कम होती है, इसमें काफ़ी ज़्यादा होती है। तो आप अगर वेट लॉस के टाइम पे खाना चाहें तो मखाना आपके लिए जो है वो बेस्ट है, बेहतर ऑप्शन है। खा आप ये भी सकते हैं, लेकिन इसे थोड़ा कम लेना पड़ेगा, इसे आप थोड़ा ज़्यादा भी खा लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसे आप सलाद वगैरह में ले सकते हैं, भून करके ले सकते हैं, सूखा भुना हुआ, उसके बाद आप इसमें नमक वगैरह छिड़क करके अच्छी तरह से आप इसको टेस्टी बना सकते हैं अलग अलग तरीके से, हेल्दी तरीके से। लेकिन ध्यान रखिए, कोई भी चीज़ हो उसकी अति बिल्कुल ना करें, एक्सेस किसी भी चीज़ की हो वो नुकसान करती है। अब अगर आप डेली मखाने भी ढेर सारे बाउल भर भर के खाएंगे तो फिर ये भी आपके लिए सही नहीं है। अगर आप वज़न घटाने की सोच रहे हैं तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको मान लीजिए भूख लग रही है, थोड़ी सी रोस्टेड रखे हुए हैं, आपने ऐसे आठ दस मखाने ले लिए और बस धीरे धीरे करके थोड़ी देर में खाते गए और भूख आपकी शांत हो गई। तो ये था आज का हमारा दोस्तों mungfali वर्सेस मखाना, कौन सा वजन घटाने के लिए बेहतर है। तो मखाना जो है वो हमारा वजन घटाने के लिए बेहतर है क्योंकि इसमें कैलोरी बहुत होती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए दोस्तों, क्योंकि वीडियो तैयार करने में बहुत मेहनत लगती है और आप लोग जब वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मुझे उससे मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए और काम करने का। साथ ही साथ आपके कमेंट का मुझे बहुत ही इंतज़ार रहता है। आप लोग जब कमेंट करते हैं उसे पढ़ना, उन लोगों को रिप्लाई करना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो मुझे इंतज़ार रहेगा आपके लाइक और कमेंट का। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब तो करके ही जाइएगा दोस्तों, और बेल बटन पे क्लिक करके ऑल पे जो है क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका मैसेज आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तब तक के लिए मैं चलती हूँ, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।